वेल्लो प्रेंट्स वेल्कमह farmers माइ यूटू चैनल हैंडि इन दयाई में। दोस्तो इस ऑद चैनल में हम सिर्फ मेंडरेल के जो प्रयोग हैं मोंनो हैब्रीट, ट्राइब्रीट और ट्राइब्रीट दोस्तों इसमें हम सिर्फ इनके जो जीनोडाइप होते हैं दोस्तों जीनोडाइप और फीनोडाइप इन के बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि इनके जो ratio होते हैं इन दोनों के जो ratio होते हैं जितनस के गहां पिछ जरूरी है यह काईसे निकलता है आपने प्रयूक तो किया होगा अगर आपने मेरे प्रीवेस वीडियो नहीं देखिए तो कोई बात नहीं दोस्तों लेकिन आपको मैं इस वीडियो के अंदर इन तीनों के जीनोटाइप और फिनोटाइप निकालना सिखा दूँगा बिना किसी पुनेट चौट के ठीके दोस्तों आपको कोई चार्ट यहां बनाने के आओ सकता नहीं पड़ेगी इस वीडियो ले मेडिकल फॉर्मूले के लिए प्रिपेर होना पड़ेगा दोस्तों ठीक है आईए हम इस वीडियो को स्टाट करते हैं पहले सबसे पहले आप जान जाएए जीनोटाइप क्या होता है दोस्तों और जीनोटाइप और फिनोटाइप के बारे में आप जानेंगे तभी इस के दोस्तों जीनोटाइप ऐसा करेक्टर जो हमें किसी हुमन के किसी हुमन के या किसी प्लांट के बाहरी हिस्तों में देखने के लिए ना मिले यानि उनके जीन्स के अंदर वो करेक्टर सो हो ऐसा करेक्टर जो उनके जीन्स में हो वो जीनोटाइप कहलाता है और ऐसा तो पौदे में बाहर की तरह आप क्या क्या देख सकते हैं आप यह देख सकते हैं कितना सुन्दर है कितना हरा है कितना मोटा है कितना लंबा है वह कितने फल दे रहा है उसके बीज कैसे हैं यह सब आप देख सकते हैं तो यह सब किसके अंदर आ रहे हैं तो यह सब चीजे समझ गए होंगे अब मैं आपको तीनो रेशीयो के मेंडल के मेंडल की डाइब्रिड ऑर मेंडल का ट्राइब्रिड को इन तीनों के बारे में आपको कुछ तथ्य बताता हूं दोस्तों ठीक है जेनेटिक सब्द यह किस ने दिया था बेटसन ने ठीक है यह चीज़े आपको पता होने चाहिए दोस्तों ठीक है आई हम स्टाट करते है अपना लेक्चर जीनोडाइब और फिनोडाइब निकाला तो पहले हम मोनो हाइब्रिड के जीनोडाइब की बात करते हैं अगर आप दोस्तों आपको मोनो हाइब्रिड का जीनोडाइब और फिनोडाइब याद है और इसका जीनोडाइब याद करना बहुत हीज़ी है दोस्तों अगर आपको मोनो हाइब्रिड का जीनोडाइब और फिनोडाइब याद है तो आपको डाइब्रिड और ट्राइब्रिड का ज या दोना चाहिए क्योंकि फिनो टाइप अक्सर एक्जामनर पोस्ता है और मेंडल ने अपने तीनों प्रियोग में फिनो टाइप पर ही जोर दिया था ठीकर दोस्तों आईए हमें स्टाट करें आप हम आपको जाता है समय नहीं लूँगा पहले आपको हम आपको मोनो हाइब्रिड का जीनोटाइप और फिनोटाइप बताते हैं दोस्तों इसका आपको याद करना पड़ेगा मोनो हाइब्रिड का इसी के बेस पर दोनों का निकल जाए गए जीनोटाइप ठीके दोस्तों यह होता है मोनोर अभीड नियुकल को Basket Zeo- uży्ट का रेशियो है , अब मैं इसी के बेस्ट निकाल कि दिखाऊंग quis आइए कि अभीड मोनोर हिरिड दोस्तो आपको याद करनी पडिएगी , सब्ने के ऊपर औन पाते लस लगा ठीके दोस्तो यह देखी दोस्तो डाई हाइब्रीड का अपने MONो हाइब्रिड कहा निकाल लाइब हमें यहां से जीनो डाईब निकल रहे हैं जीनो डाईब नहीं हाई एक इतरो लाइन ड्रो कर दे रहा हूँ यह डाई हाइब्रिड के लिए हो जाएगी और यह tri hybrid के लिए line हो जाएगी, ठीक ही दोस्तो, tri hybrid, यह दोस्तो, tri hybrid का हम genotype की बात करते हैं, तो इसका आपको formula याद होना चाहिए, monotype के genotype का, एक उन पाते, दो उन पाते, एक, यही दोस्तो हमने monotype का ही genotype ले लिया है, monotype का ही genotype यहाँ लिख दिया है, अब यहाँ हम bracket बन मतलब क्या होता है दोस्तो, n का मतलब होता है, number of, number of, number of hybrid, number of hybrid, hybrid मतलब संकर की संख्या पूछ रहा है, संकर की संख्या, n कहलाता है दोस्तो, n कहलाता है हमारा संकरो की संख्या, यहाँ कितने संकर है डाई hybrid में, दो संकर है, तो बस formula क्या हो जाएगा, एक उन पाते, दो उन n बता रहा है number of hybrid hybrid कितने डाई hybrid में डाई की बोला गया डाई का मतलब 2 होता है दोस्तों यानि डाई hybrid दो संकर होंगे यह n की पावर में ने 2 करते हैं ठीके दोस्तों अब इतर देखिए दोस्तों मैं कैसे निकाल रहा हूं इसका ratio यह हम इस चीज़ को हम यहां लिख ले रहे हैं एक उन पाते दो पाते एक का यह पासे का इन तीनो नंबर के साथ करूँ गा वन का गुला वन में चीआ दो लायं अन पात लगा दिया अलागों दो अरहे हैं अलागोत सोंहों नंहें पे दो संद्वाए हैका च्छा पर लकिपन सुल्च मेहरा है छेया है इस one का गुड़ा मैंने one के साथ किया, one आया, one का गुड़ा इस two के साथ किया फिर unpath two आया, इस one का गुड़ा मैंने फिर one के साथ किया, one आया, ये दोस्तो इसका ratio बन जाएगा génotype ratio दो तो अगर पता होगा ये monohybride का ratio होगा और आपकी खिताब में कुछ ऐसे लिखा दोस्तो आपकी घिताब में इस तरह लिखा होगा एक अनुपाते दो एक अनुपाते दो अनुपाते दो अनुपाते चार अनुपाते एक अनुपाते दो और एक अनुपाते दो और एक अनुपाते दो अनुपाते एक यह आपको हमको मिल गया आपको बता दू जब भी आप क कि इसे कि नंबर गिनने में 16 आने चाहिए 822 34 56 6 4 10 12 13 2315 16 यह हमारे किताब ही हमारे किताब में लिखा रही है 122 412 121 यह हमारे किसका होगा दोस्तों यह आपको गिंग में निकालेंगा अब अब मैं इसी की phenotype निकालने के लिए बताता हूं यह तो हो गया हमारा Genotype के लिए अब मैं आपको इसी का phenotype बताता हूं phenotype के लिए क्या करेंगे phenotype के लिए आपको एक formula और याद करना है वह है monohybrid के phenotype का अगर आप डाई हाईब्रीड का फिनो टाइप निकाल रहे हैं, तो आपको मोनो हाईब्रीड के फिनो टाइप पता होना चाहिए, क्या होता है दोस्तो, तीन अनुपाते एक अनुपाते दो, ठीके दोस्तो, यह हो गया, अब इसी को हम, जितना ब्रैकेट के अंदर, उसको हम कितने बार लिखेंगे, दो बार, इसको एर का मतलब डबल हो, चीजे डबल हो जाएगी, तीन अनुपाते एक गुड़े, तीन अनुपाते एक, ठीके दोस्तो, अब यह देखें दोस्तो, अब मैं सेम वही चीज, अब मैं इस थ्री का गुड़ा है, इसके साथ भी किसका दोस्तो, डाई हाइब्रिड का, यह हमारा फिनोटाइप हो गया, यह हमारा जीनोटाइप था, यह हमारा जीनोटाइप है, यह दाई हाइब्रिड का, और यह हमने अभी अभी ऑप्टेंट किया है, फिनोटाइप, किसका दोस्तो, मुनो हाइब्रिड का, ठीके दोस् पुर उसमें सिंबोल को सो करेंगे कारेक्टर दिखाएंगे उसके बाद उनको बताने में कम चेकम 10-15 मिनट लगेगा और आप चुटकियों में 2-3 मिनट के अंदर एक्सपर्ट स्टुडेंट बन जाएंगे अब मैं आपको ट्राइब्रेट के बारे में बताता हूं कि ट्राइब्रेट आप कैसे निकाल सकते हैं एकदम बेश्ट माध्यम से सेम यही प्रोसेस आपको लगे यही दो आपको याद करना है दोस्तो बाग कुछ नहीं अगर आप जीनोटाइब याद है तो आप अराम से निकाल सकते हैं दोस्तों ठीक है यह देखें दोस्तों अब हम इसमें पता रहे हैं हम से पहले जीनोटाइब निकालेंगे दोस्तों जीनोटाइब ठीक है दोस्तों इसका काफी बढ़ा होगा जीनोटाइब क्योंकि इसमें जो ट्र त्राइभ्रीड के जिनोाइब को पता नहीं होताहए लेकिन इतना इंपॉडटिंट भी नहीं है लेकिन आपको फिनोuse तो यादोना चाहिए मुझा वानी यादोने चाहिए थीकए तीनों का आइए दोस्तों इसका फॉर्मला क्या है एक पाते 2 पाते 1 से मोही चीजे दोस्त । त्राइब का मतलब 3, यह ट्राइबरिट नामी है, 3 संकर इसमें मिलेंगे आपको, कितने संकर? 3 संकर, इसे के पाउर हम कितने कर देंगे हैं, अब हम इसी चिछ को यहां लिख ले रहे हैं, जो ब्रैकेट के अंदर वो कितने बार है, 3 बार दोस्तो, जो ब्रैकेट के तीन बार हो गया, अब एक ही नंबर करें, पहले हम दोस्तों इस ब्रैकट को solve करेंगे, ठीक दोस्तों, फिर हम इस ब्रैकट के साथ इसका multiply कर देंगे, आईए दोस्तों, हम solve करें, यह देखिये दोस्तों, इस 1 का गुड़ा, हम इन तीनों नंबर के साथ करेंगे, इस 1 का 2, 2 2 जा, 4, 2 1 जा, 2, हमने कर दिया, अब हम इस 1 का गुड़ा भी, इन तीनों नंबर के साथ करेंगे, 1 1 जा, 1, 1 2 जा, 2, 1 1 जा, 1, हमने कर दिया, यह हमने एक bracket हमने complete कर लिया, यह पूरा, ठीके दोस्तो, अब हम, यह हमारा bracket solve हो गया, अब हम यह हमें मिला है दोस्तो, इसका यहां लिख लिया, 1 अनपाते, 2 अनपाते, 1, ठीके दोस्तो, यह देखिए, अब दोस्तो हम, इन सभी का गुड़ा, इन सभी का गुड़ा किसके साथ करेंगे, इसके साथ करेंगे, इन सभी का गुड़ा, इन सभी का गुड़ा हम इसके साथ करेंगे, यह इस 1 का गुड़ इन तीनों नंबर के साथ फिर इस टू का गुड़ा भी इन तीनों नंबर के साथ ठीके दोस्तों इस वन का गुड़ा हम इन तीनों नंबर कर रहा है वन वन जा वन टू जा टू वन वन जा वन हो गया दोस्तों अनपात लगा है हमने वन टू वन जा टू, टू, टू जा फोर, टू, वन जा टू, ये दो नंबर हमारे complete होगा, ये भी complete होगा, ये भी complete होगा अब हम इस वन को solve करते हैं वन वन जा, वन टू जा, टू, वन वन जा, वन ये नंबर भी हमारे complete होगा, अब इसकी बारे दोस्तो, वन, टू जा तू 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 जा फोर तू बंजा ये भी नंबर हमारा कंप्लिट हो गया अब इस फोर को हम ले रहे हैं दोस्तो फोर बंजा फोर तू जा एट फोर बंजा फोर ये हमारा फोर भी कंप्लिट हो गया हम इस तू को ले रहे हैं दोस्तो ठीक है तू बंजा, तू, तू तू जा, फोर, तू बंजा, तू, ये भी कंप्लीट हो गया हमारा दोस्तो, अब इस वन का हम इन तीनों क साथ करेंगे, वन बंजा, वन, तू जा, टू, तू, वन, वन, जा, वन, ठीक है, ये भी हमारा कंप्लीट हो गया, अब इस तू का हम तीनों क तू हो गया यह भी खतम अब इस वन का गुड़ा हम तीनों करतेंगे वन वन जा वन टू जा टू वन जा वन ठीक है दोस्तो यह है इसका क्या है दोस्तो ट्राइब्रिट का यह हमारा जीनो टाइप है इनको काउंट करिए आप 64 आया कितना दोस्तो 64 अगर 64 आया तो सही है काउंट किया है मैंने सॉल्व भी किया इसको आपको बताने के प 스टट और आप आपके सामने कांट रर करेंगे बता दू लेकिन समय बहु ważne जट जन अ लग जाएगा दोस्तो अब ons बात करतें फीनो टाइप दोस्तो इस से कांट कर लेजेएगा आप चाहे तो मैं आपके सामने count करके बता दू लेकिन समय बहुँच ज़्यदा लग जाएगा दोस्तों अब हम बात करते फिनो टाइप की दोस्तों फिनो टाइप आप इसे count कर लेजिएगा अब इसका tri-hybrid का फिनो टाइप भी निकालने के लिए आपको फॉर्मुला पता होना चाहिए three jam one three jam one की power and यह दोस्तों यह formula आपको पता होना चाहिए n का मतला power of hybrid power of hybrid कितना hybrid है tri-hybrid यह तीन hybrid है three you can take one की power three this is solve करते है किस पॉम में इसक जो bracket के अंदर हुए कितनी प दोस्तों CHRIS three on प्यूद एक गूड़े three on प्यूद एक गूद एक हमने लिख लिया अब इस चीच का हम solve करते हैं दोस्तों इस 3 का गुड़ा इसके साथ करते हैं, पहले हम एक bracket solve करेंगे, फिर हम दूसरा bracket solve करेंगे, ठीके दोस्तों, पहले हम इस 3 का गुड़ा, इस 3 के साथ करेंगे, 3 3 जा, 9, jam, 3 बंजा, 3, फिर हमने एक jam लगाया, 1 3 जा, 3, jam, 1 1 जा, 1, यह हमने solve कर लिया, अब हम जो हमार पास य लेते हैं दोस्तों, पेंडिंग में, यह हम अब इस भी process में ले लिए, अब इस 9 जो यह bracket है दोस्तों, इस पूरे bracket का हम इसके साथ multiply करेंगे, पहले हम एक एक नमबल ले, इस 9 का, इस 3 के साथ, 9 3 जा, 27, ठीके दोस्तों, jam, 9 बंजा, 9, आगया दोस्तों हमारा, अब इस 3 क 9 3 जा, 3, यह भी हो गया हमारा, अब हम इस ब्रेक, इस 3 को लेते हैं, इस 3 को, 3 3 जा, 9, 3 जा, 3, यह हो गया हमारा, अब इस 1 को ले लेते हैं, 1 3 जा, 3, 1 1 जा, 1, आब हम इसे serial से लिख लेते हैं, यह आपका क्या होगा दोस्तों, फीओ ताइब, आधा इस way लेना चाहिए, दोनों को दोनों ही सही है यह अपने फिनो टाइप निकाल लिया फिनो टाइप और यह आपने निकाला जीनो टाइप किसका दोस्तो ट्राइब्रीड क्रॉस का यहां पर आपने निकाला था यह डाइब्रीड क्रॉस का जीनो टाइप यह डाइब्रीड का यह डाइब्रीड का रेदाज का फिनोटाइप यह इस तरह अब निकाल सकते हैं मुझे ज्यादा पंदरा मिनिट लगा इसको सॉल निकालने में अगर पंदरा मिनिट क्यों लगा दोस्तों क्युकि इसे संजह रहा था क्यां ? यह इसे निकाल सकता है दोस्तो बहुत ही एजी अबस आपको math के कुछ जो हम multiply कर रहे हैं उसमें आपको कोई गलती नहीं कर देंगे दोस्तो तभी आप अच्छे से genotype और phenotype को correctly निकाल सकते हैं और अच्छा से अच्छा impression teacher पर जमा सकते हैं दोस्तो अचंबित हो जाएगा कि आपने इतने जल्दी कैसे निकाला मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में इसी तरह इंट्रेस्टिंग वीडियो में ठैंक्यू फॉर वचिंग माई वीडियो चैनल अच्छा लागाओ दोस्तो सब्सक्राइब करिएगा और चैनल को लाइक ठैंक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियो